नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
अब जहां चुनाव वहां जाएगा किसानों का प्रतिनिधिमंडल। किसान अब भी तीनों कृषि कानूनों की वापसी को लेकर अड़े हैं। बता दें, दिल्ली बॉर्डर में हो रहा विरोध प्रदर्शन अब कोलकाता तक भी पहुंचने वाला है। भारतीय किसान यूनियन नेता राकेश टिकैत ने कहा, पूरी सरकार इस वक्त बंगाल चुनाव में लगी है। किसानों का प्रतिनिधिमंडल भी कोलकाता जा रहा है। यह प्रतिनिधिमंडल वहां के किसानों से बात करेगा। तेरह मार्च इसके लिए समय तय किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की पूर्व संध्या रविवार को संस्था पैराडाइज रांची के तीन आश्रय घरों को अगले तीन महीने के लिए आवश्यक सहायता प्रदान करेगी। बता दें, इसकी शुरुआत की गई। इन तीन आश्रय घरों में स्नेहाश्रम, बाल श्रम और प्रेमाश्रम शामिल हैं। बता दें, समाज और परिवार द्वारा तिरस्कृत, बेसहारा, एकल और कभी-कभी गर्भवती महिलाओं एवं किशोरियों के लिए रांची के कांके का स्नेहा आश्रम एक ऐसा ठिकाना है जहां उन्हें अल्पकालीन निवास एवं भोजन मुहैया कराया जाता है। शरद पवार ने आंदोलनरत किसानों के बहाने बीजेपी पर साधा निशाना। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री व एनसीपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष शरद पवार ने रांची के हरमू मैदान में रविवार को आयोजित जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने आंदोलनरत किसानों के बहाने भाजपा पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बंगाल जाने का वक्त है, लेकिन आंदोलन कर रहे किसानों से मिलने का समय नहीं है। श्री पवार ने कहा कि बीजेपी देश को एक सूत्र में बांधने की जगह सांप्रदायिकता का जहर फैला रही है। दो जिला को छोड़ सभी में मिल रहे कोरोना के मरीज। कोरोना वायरस के संक्रमण से अब भी सावधान रहने तथा सुरक्षा को लेकर बनाए गए आवश्यक नियमों के पालन करने की जरूरत है। बता दें, इसका कारण यह है कि राज्य में दो जिलों को छोड़कर बाकी में इसके मरीज अब भी मिल रहे हैं। भले ही अधिसंख्य जिले में छिटपुट मरीज ही मिल रहे हो, लेकिन संक्रमण बरकरार है। कुछ जिलों में सभी मरीज के स्वस्थ होने के बाद भी अब नए मरीज मिलने लगे हैं। बॉलीवुड अभिनेता अली खान पहुंचे रांची। बॉलीवुड एक्टर अली खान और देवेश खान रांची के रॉक गार्डन पहुंचे। बता दें, अली खान अपनी पूरी फैमिली के साथ रांची में हैं। उन्होंने रॉक गार्डन की काफ़ी तारीफ की। अली खान ने कहा कि रांची झारखंड की राजधानी ही नहीं बल्कि एक अच्छा ट्रैवल डेस्टिनेशन है। यहाँ कई सारे खूबसूरत वाटरफॉल हैं। देवेश खान ने कहा कि झारखंड स्विट्जरलैंड से कम नहीं है। झारखंड तकनीकी विश्वविद्यालय में ऑफलाइन परीक्षा का विरोध। झारखंड यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी द्वारा सूचना जारी कर पाँचवें सेमेस्टर के विद्यार्थियों को परीक्षा फॉर्म भरने के लिए कहा गया है। इसमें ऑफलाइन परीक्षा की संभावित तिथि 10 अप्रैल दी गई है। इसका छात्र पुरजोर विरोध कर रहे हैं। बता दें, तकनीकी शिक्षा विद्यार्थी परिषद इसका नेतृत्व कर रही है।
राजस्व कर्मी की हत्याकांड का खुलासा। झारखंड की राजधानी रांची अंतर्गत रातू प्रखंड के तिलता चौक के पास हुए राजस्व कर्मचारी सत्यप्रकाश श्रीवास्तव हत्याकांड का पुलिस ने खुलासा किया है। इस मामले में पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। बता दें, इस मामले को लेकर एसआईटी गठित हुई। पुलिस जांच में जमीन के म्यूटेशन को लेकर एक लाख की सुपारी देकर हत्या कराने की बात सामने आई है। पहली बार रांची स्टेशन पर जिम्मा संभालेगी सौ महिला रेलकर्मी। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर रेलवे ने पहली बार रांची रेलवे स्टेशन के संचालन का जिम्मा महिला रेलकर्मी को देने का ऐलान किया है। बता दें, डीआरएम नीरज की अध्यक्षता में हुई शनिवार को बैठक में यह फैसला लिया गया। ऐसा पहली बार होने जा रहा है। इसमें ट्रेन ऑपरेशन से लेकर स्टेशन पर टिकट काउंटर, सुरक्षा, सफाई कर्मी, टिकट चेकिंग, सारी जगहों पर महिलाओं को ही ड्यूटी पर लगाया जाएगा। महिला दिवस पर राज्यपाल करेंगी सम्मानित। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर संस्था माही केयर फाउंडेशन की ओर से समाज के हर क्षेत्र में विशेष योगदान देने वाली महिलाओं को सम्मानित किया जाएगा। 8 मार्च को रांची विश्वविद्यालय के दीक्षांत मंडप में दिन के दो बजे सम्मान समारोह का आयोजन होगा। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू के अलावा रांची के सांसद संजय सेठ होंगे। झारखंड में बयालीस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से उनतीस, पूर्वी सिंहभूम सात, धनबाद एक, बोकारो दो, रामगढ़ एक, देवघर से दो मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार तिरानवे है, वहीं एक्टिव केस की संख्या चार सौ तिरसठ है। भारत में अठारह हज़ार छः सौ पचास नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख संतावन हज़ार आठ सौ नब्बे है, वहीं भारत में एक्टिव केस एक लाख पचासी हज़ार आठ सौ छियासी है।